नमस्काल, कुग विद अर्चना मोहनी चैनल में आप सभी का स्वागत है आज मैं अपने पोते के डिमांड पर कस्टड बना रही हूँ फ्रूट कस्टड बना रही हूँ यह मैंने आधा लीटर के लगभग दूद चड़ाया है दूद खौल गया है और मैं यह ठंडे दूद में एक सवा डेल टेबुल इस्पून कस्टड पॉडर को घोल लेते हैं और फिर खौलते दूद में इसे धीरे धीरे पोर करके मिलाते हैं कस्टड के लिए दूद हमेशा फुल फैट का लेना चाहिए जैसा कि आपको पहले की वीडियो में मैंने बताया है खीर हो या कुलफी अगर उसका कुछ आइटम बनाते हैं तो मैं मलाई पहले से निकाल लेती हूँ क्योंकि मलाई संग्वे खौलने से वो क्रीम छोड़ देता है तो इसकी भी मलाई मैंने निकाल लेती और अब खौल गया है तो अब इसमें मलाई डाल देते हैं क्योंकि क्रीम पड़ी हुई मलाई का कस्टर्ड बहुत अच्छा भीता है अब इसको थोड़ा उबाल लेते हैं इसमें चीनी डाल देंगे अपने स्वादा नुसार चीनी डालते हैं मैं इसमें 3 चम चीनी डाल रहे हूं अगर मीठा जादा पसंद है तो जादा डाल ले और बस यह थिकनेश भी अपने हिसाब से रखी अगर आपको जाधा गाड़ा कस्टर्ड चाहिए तो कस्टर्ड पौलर थोड़ा जादा डाले और पतला तो थोड़ा कम डाले यह कस्टर् ठंडा हो गया है इसको अभी फ्रिज से बाहर निकाल के लाएं और यह सभी फल है आप इसमें कोई भी अपना मन पसंद फल डाल सकते हैं सीजनल फल यह अनानास कटा हुआ है यह मौसमी का यह बीज निकाल दिया है संतरा नहीं था इसलिए मौसमी यह भी मिठी है यह सेब का ह इसको गोलाई से निकाल के स्कूप करके रखें यह अनार है आप कोई भी फल डाल सकते हैं और यह कस्टरड में इसको मिला देते हैं अपने मन पसंद जितना चाहे उतना मिलाएं यह आपकी इक्षा पर है और इसी तरह हम फल डाल देते हैं और थोड़ा सेब डाल देते हैं यह अनार डालते हैं यह colorful हो गया इसको मिला देंगे और इसके उपर से अब जिसको जो चाहिए फल उपर से डाल लेगा यह हमारे पोते का यह मैंने पसंद का था कि यह बना दीजिए हमारे लिए तो मैंने उसके फर्माईश पर यह बनाया है और यह बहुत ही अच्छा है देखिए इसके मन पसंद फल और डाल देते हैं इसके मन पसंद फल और इस पर डाल देते हैं देखिए यह उसको यह सब फल बहुत पसंद है यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है हाँ तो आप इसको बनाईए और अपने बच्चों को खिलाईए अपने खुद खाईए अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिब्स को बताईए और शेयर किजिए ऐसे तो कस्टर्ड बहुत कॉमन से ये स्विट्स है लेकिन ये बहुत हिल्दी है बहुत अच्छा है तो आप अगर मेरे चैन को सब्सक्राइब नहीं किये है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर किजिएगा लाइक किजिएगा धन्यवाद